नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Sumit. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है काफ़ी अच्छे होंगे। आप सभी के साथ ऐसा होता होगा कि आपके पास कोई गाड़ी है और उसका मतलब कोई सर्विस शेड्यूल है, कब सर्विस करवाई थी वो भूल जाते हैं, पिछली वाली सर्विस की जो पर्ची थी वो कहीं रख के भूल जाते हैं, या फिर कितना कॉस्ट लगा, कितना मेंटेनेंस लगा, आ, हर बार मतलब बहुत सारी चीज़ें याद नहीं रह पाती। और टाटा की अगर आपके पास गाड़ी है तो आप बहुत सही वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत कमाल की ऐप बताने वाला हूँ जो जिसे कि आप गाड़ी के नंबर के साथ आप उसे पेयर कर सकते हैं और उसके बाद उसमें आपको बहुत कमाल की चीज़ें देखने को मिलने वाली है। सो, सीधे फटाफट से आपको मैं लेके चलता हूँ अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर। सो, ये मेरे मेरे सामने ये मेरा फ़ोन है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, प्ले स्टोर पर जाना है और यहाँ पर आपको टाटा सर्विस करके सर्च करना है। Tata Motors Service Connect करके ये एक ऐप है, आपको इसे सर्च करना है, इसे इंस्टॉल कर लेना है। ये ऐप कैसे काम करती है पूरा डिटेल में मैं इस वीडियो में आपको बताता हूँ। इसे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। ये सारी चीज़ें मैं स्किप कर देता हूँ। और यहाँ पर आपको अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो सबसे पहले आप एक अकाउंट बना लेंगे। वो साइन अप पे जाएंगे, first name, last name, mobile number, email ID वगैरह देंगे और फिर आपका जो ओटीपी वगैरह है वो आएगा एक बार और आपका जो अकाउंट है वो बन जाएगा। ठीक है, अब मेरे पास अकाउंट है ऑलरेडी तो मैं इस पर लॉगिन करता हूँ। तो मैं आपको मोबाइल नंबर और पासवर्ड यहाँ पर देना रहता है, तो मैं उसे लॉगिन करके आपको बता देता हूँ फटाफट से। यहाँ पर मैंने लॉगिन कर लिया है और लॉगिन करने के बाद ये कुछ बताएगा कि यहाँ पर कहाँ से आपको क्या करना रहता है। फटाफट से इन्हें स्किप कर लेता हूँ। और उसके बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस रहता है। यहाँ से आप व्हीकल अपना ऐड कर सकते हैं। व्हीकल को ऐड करने के लिए आपको जस्ट सिंपली चेचिस नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना रहता है, सबमिट करना रहता है और ये अपने आप टाटा के डेटाबेस से फेच कर लेता है कि इस गाड़ी का क्या डेटा है। सो मेरी गाड़ी का यहाँ पर आपको लिखा हुआ आ गया होगा, मैंने M P zero four C X eight six three four करके ये मेरी गाड़ी का नंबर है, ये डाला और यहाँ पर इसने ऊपर मस्त टियागो का फ़ोटो बना दिया। और फिर व्हीकल की डिटेल जो है वो भी यहाँ पर सारी आपको देखने को मिल जाती है। व्हीकल इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पर देखेंगे तो आपकी गाड़ी का engine number, chassis number, fuel, petrol, purchase date even ये देख सकते हैं आप किस डेट को ली है ये भी बता देता है। वारंटी कब एंड होगी यहाँ पर ये आपको देखने को मिल जाता है। लास्ट सर्विस आपकी कब हुई थी ये यहाँ पर दिखा देता है। अगली सर्विस आपको कब करानी है ये भी यहाँ पर दिखा देता है। और साथ में उसके लिए आप यहाँ से रिमाइंडर भी सेट कर सकते हैं आप यहाँ से अपनी सर्विस बुक भी कर सकते हैं। और नीचे की तरफ लास्ट सर्विस आपने कहाँ पर करवाई थी वो सारी शोरूम्स की डिटेल वगैरह यहाँ पर ये बता देता है। बहुत मतलब कमाल की चीज़ है यार, इतना सब कुछ डाटा जो आपको सर्विस सेंटर वाले बताएंगे आप मोबाइल पर देख सकते हैं। ये देखिए सर्विस शेड्यूल आपने कब कब अपनी क्या क्या सर्विस करवाई थी, तो 1500 किलोमीटर दो महीने वाली सर्विस आपकी हो चुकी है complete, second service third service भी इतने इतने वाली कंप्लीट हो चुकी है। और ये जो फोर्थ सर्विस अब इसकी होने वाली है वो यहाँ पे बता रहा है आपको करवाना है। कस्टमर की डिटेल यहाँ पे बता रहा है। बाकी ड्राइवर डिटेल अगर आपने ऑन इसमें रख कुछ अगर सेव करी हो तो वो इसमें बता देगा। इंश्योरेंस के बारे में यहाँ पर बता रहा है, पॉलिसी नंबर वगैरह बता रहा है, कब आपका इंश्योरेंस ख़त्म हो रहा कब नहीं हो रहा। आपकी एक्सटेंडेड वारंटी अगर आपने ले रखी है तो उसका क्या स्टेटस है वो आपको यहाँ पर ये ऐप बता देगा। उसके बाद एएमसी अगर आपने ले रखी है, सो मैंने अभी ली थी जस्ट एक थर्ड सर्विस पे एएमसी, तो उसका क्या स्टेटस है वो आपको यहाँ पे बता देगा। और ट्वेंटी फोर इंटू सेवन अगर असिस्टेंट आपने लिया हुआ है तो वो आपको यहाँ पर बता देगा कि आपकी क्या है। अब बाहर की तरफ आ जाते हैं, इसमें आप देखेंगे कि ये जो एक गाड़ी है वो आपको चलती हुई दिख जाएगी और डिफ़ॉल्ट मतलब फरवरी मार्च यहाँ पे बता रहा है और अगली सर्विस मुझे कब करानी है यहाँ पर एक झंडा गड़ा हुआ दिखा देगा। तो ये काफ़ी कमाल की चीज़ है। बाकी बुक सर्विस यहाँ इसमें से आप डायरेक्ट अपनी सर्विस का जो अपॉइंटमेंट है वो यहाँ से आप बुक कर सकते हैं। आपको सिंपली डालना है आपका आपका सिटी का नाम और सर्विस मोड के आप सर्विस सेंटर पे जाके लेना चाहते हैं या घर पे, तो एट सर्विस सेंटर है यहाँ पे मैं ले लूँ। तो भोपाल में कौन-कौन से सर्विस सेंटर है वो ये बता देगा एकदम मस्त। एक ही सर्विस सेंटर है फ़िलहाल तो भोपाल में। पता नहीं भाई ये तो लोड करते ही जा रहा है, इसे वापस से एग्जिट करता हूँ। माई बुकिंग अगर आपने कोई सर्विस बुक करके रखी हो या फिर आपको जो सर्विस करानी है वो बता देगा। पास्ट में भी कोई बुकिंग नहीं है, निकल गई हो तो वो यहाँ पे दिखा देगा। हाँ, आपकी गाड़ी में अभी तक जो मेंटेनेंस है वो कितना क्या लगा वो भी आपको यहाँ पर ये बता देगा। कहाँ बताएगा ये देख लीजिए, मेंटेनेंस कॉस्ट आपकी गाड़ी में अभी तक कितना लगा वो यहाँ पर ग्राफ के माध्यम से ये आपको बताता है। मतलब कि अपन तो क्या है सर्विस कराने के बाद भूल जाते हैं कितना क्या इसका कॉस्ट लगा होगा, लेकिन ये देखिए मेरी गाड़ी का अभी तक कितना क्या कॉस्ट लगा है वो सब कुछ बताता है। सर्विस में आ, कुछ आ, इतना खर्चा आया हुआ है, देख सकते हैं नौ सौ छाछठ रुपये का। बॉडी शॉप में चौदह हज़ार पाँच सौ इक्यानवे का एक बार इसमें इंश्योरेंस वगैरह क्लेम हुआ। तो इतना खर्चा जो है अभी तक इस गाड़ी के मेंटेनेंस ने मुझे दिया है दो साल में, ये मुझे बता रहा है। सर्विस हिस्ट्री आप यहाँ से देख सकते हैं, कब आपने कौन सी सर्विस करवाई थी, पाँच अक्टूबर, एटीन सितंबर, विथ डेट वाइज पूरा रुपए वगैरह आपके कितने लगे सब कुछ यहाँ पे एकदम मस्त तरीके से बताता है। सो एक ये जो ऐप है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा काम का लगा।
और अगली चीज़ मैं इसमें बताऊं आपको, एक काफ़ी कमाल का जो फीचर है वो मैंने देखा था कॉस्ट कैलकुलेटर वाला। यहाँ से आप अपनी जो सर्विस है उसका कॉस्ट कैलकुलेट कर सकते हैं, फ्री का अलग कर सकते हैं, पेड सर्विस है तो उसका भी अलग कर सकते हैं। और रनिंग रिपेयर, अगर आपके पास कोई आपकी गाड़ी में सामान ख़राब हो गया और आप देखना चाहते हैं कि Tata Motors पे वो जो पार्ट है आपका किस रेट में पड़ेगा, तो यहाँ से आप अपना देख सकते हैं कि टायर रोटेशन कितने का पड़ेगा, वॉशिंग वगैरह आप कितने का करवाना चाहते हैं, वो सब स्पेयर वगैरह अगर आप कोई पार्ट सर्च करना चाहते हैं तो सबका रेट वगैरह प्रॉपर आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। सो जो एक ये ट्रांसपेरेंसी है ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी है इस वाले ऐप में। बाकी यहाँ से आप लोकेट कर सकते हैं आप कि आपके आसपास कौन से सर्विस सेंटर हैं। तो यहाँ पर ऊपर स्टेट और आपकी सिटी डालेंगे तो यहाँ पर कौन-कौन से सर्विस सेंटर है आपके आसपास वो शो कर देगा। सो फ़िलहाल यहाँ पर भोपाल में एक ही सर्विस सेंटर है टाटा का, तो ये ग्रीन मार्क यहाँ पर आ चुका है। तो ये काफ़ी कमाल की चीज़ है। और अगली चीज़ डॉक्यूमेंट का जो है यहाँ पे फीचर, ये काफ़ी अच्छा है कि आपको मतलब डॉक्यूमेंट वगैरह गाड़ी में तो रखना ही रखना है, लेकिन आप इसमें भी ऐप का अपना डाल के रख सकते हो ताकि कोई पुलिस वगैरह अगर आपको रास्ते में मांगे तो यहाँ पे देख सकते हो आप पर्सनल डॉक्यूमेंट में अपने PAN card, driving licence, passport, other document रख सकते हो। व्हीकल में अगर आप जाएंगे तो गाड़ी की पीयूसी, आरसी और भी इंश्योरेंस वगैरह आप यहाँ पे अपलोड करके रख सकते हो। आप यहाँ पर मोर वाले मेन्यू में अगर जाते हैं तो यहाँ पे आपको माय प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। माय प्रोफाइल में आपको सारी चीज़ें आपकी जो जो भी है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। एप्रिसिएशन में आप अगर कुछ अपना देना चाहते हैं, कोई फीडबैक वगैरह आपकी गाड़ी में कोई दिक्कत होती है तो यहाँ पे आप वीडियो या फ़ोटो के माध्यम से लिख कर आप सबमिट कर सकते हैं। बाकी मेंटेनेंस टिप्स आपको ये वाले ऐप में देखने को मिल जाता है कि आपको स्टेयरिंग स्टेयरिंग ऑयल वगैरह कब क्या चेंज करना है, हर चीज़ से रिलेटेड आपकी गाड़ी के पार्ट से रिलेटेड आपको यहाँ पर मेंटेनेंस टिप्स देखने को मिल जाती है। अब ये वापस बहुत देर में लोड होगा यार। व्हीकल फाइंडर अगर आप यहाँ पे देखना चाहें तो आपका व्हीकल अभी कहाँ, मतलब कि जहाँ भी आप जाएंगे वहाँ की आप एक बार इसमें लोकेशन सेव करके रख दें कि यहाँ पर मेरी गाड़ी खड़ी हुई है, सेव लोकेशन। उसके बाद आप अपना घूमते रहें और जब आपको अगर गाड़ी ना मिले तो आप यहाँ पर फाइंड व्हीकल में जाएंगे और गूगल मैप पे ये आपकी गाड़ी की लोकेशन जो सेव करके रखी थी वो ये सीधा बता देगा। सो अभी इस तरीके का कुछ सीन है यहाँ पर। फ़िलहाल तो इसका कोई यूज़ नहीं है। Terms and condition, contact us, log out का ऑप्शन है यहाँ पे। और मेरे हिसाब से तो भाई जो ढूंढा ढांडी या याद रखने की जो हसल है उससे तो काफ़ी हद तक अच्छा है कि कब आपकी सर्विस हुई थी, कब आपको करवाना, इंश्योरेंस कब ख़त्म हो रहा है, ये सारी चीज़ें कब तक याद रखे व्यक्ति। तो ये सारी चीज़ें आप इस वाले ऐप में जान सकते हैं अपना। सो अगर वीडियो अगर हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और अगर अच्छा लगा हो वीडियो, आपको इसी तरीके का कंटेंट चाहिए तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा चैनल को। मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
I see that you're yearning for something, More. I feel the waves around me shaking me too.